हाई फ्रेंज हम वापस आए हैं वोख हेल्ट सिरीज के एक नए एपिसोड के साथ जैसे कि सब कहते हैं सुबह सुबह हमें वोक आउट करना चाहिए या काम की बाद हमें समय निकाल कर वोक आउट करना चाहिए पर सच तो यह है कि हमें से बहुत लोग सुबह उठ नहीं पात हैं पहला डेस्क्टॉप एक्सराइज है हेड टिल्ट्स सर को ऐसे हिलाए जिससे आपका राइट यर राइट कंधे को चू सके वहां पर तीन की गिंटी तक रहें फिर दीरे से वापस सर को सीधे कर लीजे बाएं तरफ भी यही कीजिए दूसरा एक्सरा एक्सराइज पाम अखर्मी महसूस हो रही है इससे आँखों को राहत मिलती है तीसरे एक्सराइज का नाम है माउट स्विशिज इससे आपके चेहरे के मसल्स को राहत मिलती है मूँ के अंदर हवा भरे और उसे एक गाल से दूसरे गाल पर माउट वॉश की तरह गुमाएं चौथा एक्सेसाइज है इर रब अपने कानों को बड़े अराम से दोनों हाथों से मसाज करें अपने इंडेक्स और मिदल फिंगर का इस्तमाल करते हुए एक V-Shape बना कर अपने कानों पर हलके दबाव से मसाज करें अगला एक्सेसाइज जो हम करेंगे वो है Reaching for the Sky अपने हाथों को अपने सर के उपर ले आएं सीधे होकर जितना हो सके हाथों को उपर खीचें ये आपके हाथों और साइज के लिए अच्छा है आखरी एक्सेसाइज जो हम करेंगे वो है Shoulder Shrugs सास को अंदर लेते हुए अपने कंधों को धीरे से कान के पास ले आईए और सास को बाहर छोड़ते वक्त कंधों को नीचे ले आईए इसे दस बार करें ऐसा करने से आपके कंधे की मान स्पेशिया नरम रहती हैं काम करते वक्त ये याद रखे कि जितना हो सके उतने ही यहां वहां चलें. इसके लिए अपने लगश के टाइम पर 10 मिनट निकालें और अपने कैंपस के आसपास घूमें. अपनी गारी को जितना दूर हो सके उतना ही दूर पार्क करें ताकि ओफिस से अपने कार तक चलने का मौका मिले और एलेवेटर के बजाए सीडियों का इस्तमाल करें ये सारी छोटी छोटी टिप्स आपको जादा स्वस्थ होने में जरूर मदद करेंगी ग्रेट तो अब उन इन एक्सेसाइज़ज को ना करने का आपके पास कोई बहाना नहीं। जिन को पूरी तरह नहीं भूल सकते लेकिन ये उन दिनों के लिए है जब आपके पास बहुत काम होता है। क्या आपके पास ऐसा कोई एक्सेसाइज है जो आप करते हैं? फ्लीज हमारे comment section में लिखें। और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। See you later!